गुड मॉर्डिंग बच्चो कैसे हो आप लोग चलो तो आज काफी बड़ा अनौंस्मेंट है बच्चो जो बच्चे MST-CET का एक्जाम 2021 में देने वाले हैं मतलब अगले मन्त में बच्चो जो बच्चे एक्जाम देने वाले हैं उनके लिए एक बच्च आ रहा है बच्चो जिस बच्च का नाम है PYQ बच्च मतलब प्रिवियस इयर कोशन्स होंगे बच्चो जो MST-CET में अभी तक पूछे गए हैं तो ये बच्चो 10 डेज का बच्च है वो प्रिवियस इयर कोशन्स आपके लेने वाले हैं ताकि आपका प्रिप्रेशन और अच्छी तरह से हो सके बच्चो बराबर अभी तक आपने कुछ पढ़ा होगा कुछ बच्चो ने पढ़ा नहीं होगा है not अगर स्कोर अच्छा लाना है तो previous year question करने ही होते है क्योंकि previous year question जो होते है वो जैसे के वीशे एगर repeat भी नहीं हुए तो भी बच्चो क्या होता है वो concept repeat होता है थोड़े बहुत sentences में changes आते हैं और question बच्चो जैसे के वैसे आपको देखने को मिलेंगे अगर previous year question करते है तो एक idea आपको लग जाता है किस तरग के सवाल बच्चो एक्जाम में आने वाले है तो MSTCET के लिए बच्चो हम previous year question का बैच करवा रहे है और ये स्रिफ 10 days का बैच है बच्चो 10 days में सारे previous year question जितने maximum cover हो सके सब कुछ बच्चो हम ये करने वाले है तो इन बैचेस के जो टाइमिंग है बच्चो तो ये जो विनोत फरपट सर है बच्चो ये आपको math पढ़ाएंगे ठीक है और इनका जो बैच है बच्चो इनके बैच का टाइमिंग है 4 बज़े है शाम में 4 बज़े बच्चो इनकी class होगी उसके बाद रंजित दुमाले सर है बच्चो ये आपको physics पढ़ाएंगे और इनके बैच का जो टाइमिंग है बच्चो वो है शाम में 6 बज़े का टाइम है बच्चो ठीक है उसके बाद अधिति मैम है बच्चो और ये आपको biology पढ़ाएंगी मतलब जो PCB group में exam देने वाले हैं उनके लिए बच्चो तो इनका जो class होगा बच्चो वो सुबह 8.30 शायद 8 या 8.30 के बीच में है ठीक है एम सुबह होगा बच्चो ये वाला class ओके biological class यहाँ पे मैडम आपको bio पढ़ाएंगी ओके और मैं आपको chemistry पढ़ाने वाला हूँ बच्चो और इसमें मेरा जो class का timing है वो 7.30 पीम है बच्चो शाम में 7.30 बजए मेरी class बच्चो इसके होने वाली है ठीक है तो 10 days में previous year question maximum जितने 100 हो सकते हैं बच्चो अच्छी तरह से planning करके बच्चो हम इसे करने वाले हैं तो आप ये batch मेरे साथ join कर सकते हो बच्चो ये batch होने वाला है unacademy का आपको क्या करना होगा goal select करना होगा बच्चो mstcet ठीक है mstcet goal select करना होगा unacademy app पे आपको पता है unacademy app open करो आपका mobile number register करो email idea register करो और जो goal select करना है बच्चो वो आपको mstcet है language आपके हिसाब से marathi, hindi, english जो है वो choose कर सकते हो लेकिन goal जो है वो mstcet select करना है और वहाँ पे बच्चो आपको ये 10 days का batch करना है अगर आप 2021 के बच्चो हो तो आप 1 month का subscription ले सकते हो ठीक है 1 month का subscription ले सकते हो अगर exam आगे भी अगर कुछ postpone होता है तो भी कोई tension की बात नहीं है तो 1 month का अगर आप subscription लेंगे बच्चो तो लगबा कुछ तो भी 999 कुछ तो भी price है बच्चो इसका है ना और इसमें भी अगर आप code लगाएंगे बच्चो मेरा rns liu ठीक है यह मेरा code है subscription code जो नीचे आपको screen पे भी दिख रहा है तो यह rns liu अगर आप code लगाएंगे बच्चो तो यह जो subscription fees होगा इस पे आपको 10% off मिलेगा बच्चो ठीक है subscription fees होगा इसमे 10% off मिलेगा मतलब लगबग बच्चो यह जो fees होगा आपको यह 8.99 के करीब करीब बच्चो आजाएगा ठीक है तो 9 सरुपए में बच्चो आप यह batch कर सकते हो fees कुछ जादा नहीं है न PYQ सारे PYQ बच्चो आपके cover होंगे एक idea आजाएगा आपको किस तरह से बच्चो यह classes होने वाले है ठीक है तो यह जो course है बच्चो इसका जो launch data यह कल से launch हो रहा है मतलब 25 अगस से कल से बच्चो यह वाला batch launch होने वाला है ठीक है 25 अगस timing मैंने आपको बता दिये हैं तो आपको इस तरह से आपको करना क्या है MST CET का 1 month का plus subscription लेना है goal MST CET चाहिए बच्चो याद रखना उसके बाद subscription लेना 1 month का और code लगाना RNS LiU जिससे आपको 10% off मिलेगा subscription fees में fees कुछ जादा नहीं है अगर अच्छी तरह से plan करेंगे तो अच्छा score बच्चो आपका आ सकता है concept clear हो सकते है सकते हो अच्छा सा score बच्चो आपका आ सकता है ठीक है तो आज के class में बच्चो बस इतना ही मिलेंगे अभी batch में मैंने सारे details आपको दे दी है बच्चो बाई बच्चो